प्रदेश के मुख्य सचिव राम सुभग सिंह के खिलाफ उनके अतिरिक्त मुख्य सचिव वन रहते पीएमओ में भ्रष्टाचार को संरक्षण देने की शिकायत हुई है। विपक्षी दल लगातार मुख्य सचिव को पद से हटाकर निष्पक्ष जाँच की मांग उठा रहे हैं। आम आदमी पार्टी ने आरोप लगाया है कि शिकायत को मुख्यमंत्री कार्यालय में दबाने का काम किया है। हिमाचल प्रदेश आम आदमी पार्टी के प्रवक्ता एस एस जोगटा ने कहा कि जब राम सुभग सिंह के पास वन विभाग का जिम्मा था तो कांगड़ा जिला के नगरोटा बगवा में एक सेंटर बनाया गया था। वन विभाग के दो आईएफएस अधिकारी और एक अधिशासी अभियंता की रिपोर्ट के अनुसार भवन निर्माण में कई खामियाँ पाई गई, जिसमें घटिया सामग्री इस्तेमाल होने का भी अंदेशा है, जिसमें लगभग 60 लाख की गड़बड़ी का आरोप लगा है। जोगटा ने कहा कि सरकार को तुरंत मुख्य सचिव को हटाकर मामले की निष्पक्ष जाँच करनी चाहिए। अगर सरकार तीन दिन में कार्रवाई नहीं करती है तो आम आदमी पार्टी प्रदेश सचिवालय के बाहर प्रदर्शन करेगी।
राम सुभाग सिंह तब वो अतिरिक्त मुख्य सचिव फॉरेस्ट थे। उसके बाद भी कुछ नहीं हुआ। फिर एक कंप्लेंट विजिलेंस में हुई कि भी ऐसे ऐसा आरोप है तो इनके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई। और विजिलेंस ने नेचुरली अब उनका हायरार्की में ऐसा ही प्रोसेस है एक कि उन्होंने अतिरिक्त मुख्य सचिव फॉरेस्ट को वो कंप्लेंट फॉरवर्ड कर दी कि आप इसके ऊपर एक्शन लीजिए। तो अतिरिक्त फॉरेस्ट के अतिरिक्त मुख्य सचिव राम सुभाग सिंह जी थे, तो उन्होंने वो दबाए रखी, तो अभी तक वो दबी हुई थी। तो जब ये अभी पीछे कुछ दिनों में आपके माध्यम से या सोशल मीडिया में ये वायरल हुआ कि इस तरह का आ, मामला प्रकाश में आया है, तो आदरणीय जयराम जी से पूछा गया और आपने भी पूछा था, पत्रकार महोदय ने भी, कि भी इस तरह का मामला प्रकाश में आया तो आपने क्या कहना है। तो उन्होंने कहा कि भी मेरे संज्ञान में है, इसके ऊपर हम कार्रवाई करेंगे। तो आप एक साल से क्या कर रहे थे? इसका मतलब आप मिले हुए हैं मुख्य सचिव के साथ, आप उस चीज़ के पार्टनर हैं और इन पैसों को आम आदमी पार्टी का मानना ये है, हम एक एक पैसा साहब लेंगे और खाने एक नहीं देंगे, चाहे हमारे को जो मर्जी भी करना पड़े। मेरा आप लोगों के माध्यम से प्रदेश सरकार से के मुख्यमंत्री ठाकुर जयराम जी से अनुरोध है कि वो मुख्यमंत्री को मुख्य सचिव को तुरंत हटाएं तीन दिन के अंदर और एक आदेश जारी करें कि 19 परसेंट ब्याज के को, को लेवी करेंगे उस 60 लाख के ऊपर और उनको चार्जशीट किया जाए, सस्पेंड किया जाए, जो मर्जी करें, लेकिन हमारे को इसका हिसाब किताब चाहिए। और इस तरह का जो हायरार्की में और भी एम्बेजलमेंट के कई केसेस बहुत सारे हैं, अभी हम उसका प्रूफ इकट्ठा कर रहे हैं। उसके अलावा जिस तरह से प्रदेश सरकार चल रही है, जिसके जो मुखिया है, मुख्य सचिव और मुख्यमंत्री, वही देश के प्रदेश के जो है इस तरह की इन्वॉल्वमेंट है उनकी भ्रष्टाचार में, तो वो प्रदेश की जनता को क्या आ, काम करेंगे, क्या उनके कार्य करेंगे, चाहे वो बेरोजगारी की समस्या है, चाहे वो पानी बिजली की समस्या है, चाहे महंगाई की समस्या है। धरना देंगे सचिवालय के और हम आपस में हाईकमांड के साथ बैठ करके, हाईकमांड से बैठ करके इसके ऊपर चर्चा करेंगे और सचिवालय के आगे हम धरना देने और प्रदर्शन करने का पूरा पूरा ऐलान करेंगे।